हेलो एवरीवन, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। और आज हम जिस बारे में बात करने वाले हैं तो हम Discovering Tut के बारे में बात कर रहे थे, जहां पर हमने काफ़ी सारी चीज़ों का पता लगाने की कोशिश की टट के बारे में कि टट किस तरह का राजा था, किस तरीके से शान और शौकत से अपनी ज़िंदगी को जीता था, फिर किस तरीके से उसके मकबरे में कुछ यात्री जो घूमने गए थे वो किस तरह की सोच उन पर हावी हो रही थी। कुछ लोग केवल ये सोच रहे थे कि हाँ ठीक है, अपनी गाइड बुक पढ़ रहे थे और सब कुछ देख रहे थे। कुछ लोग जो है डरे हुए थे कि कहीं हमें श्राप ना मिल जाए डेथ के लिए या फिर दुर्भाग्य के लिए। कुछ लोग जो हैं वो एक टीनेजर की मौत को लेकर के थोड़ा सा ऐसे सोच रहे थे कि यार कैसे इसकी इतनी कम उम्र में मौत हो गई। उसके बाद में हम कार्टर को देखते हैं जिसने सबसे पहले इस कब्र के बारे में पता लगाया, किस तरीके से वहाँ पर आ, उसका जो ध्यान है वो गोल्ड की तरफ बहुत ज़्यादा था, बाकी चीज़ों की तरफ इतना ध्यान नहीं था। फिर हमने देखा कि आधुनिक समय में जितने भी फॉरेंसिक साइंटिस्ट होते हैं या जितने भी आर्कियोलॉजिस्ट होते हैं, ये सब आज के समय में गोल्ड में या फिर ट्रेजर जो है उसमें बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं रखते, बल्कि उसकी जगह जो नॉलेज वहाँ से गेन की जा सकती है या जो भी चीज़ें वहाँ से पता लगाई जा सकती है मिस्ट्रीज़ के बारे में या मेडिकल रिलेटेड जो रिसर्चेज हैं उन पे बहुत ज़्यादा उनका इंटरेस्ट या फोकस रहता है। तो ये सारी की सारी चीज़ें हम लोगों ने बहुत डिटेल में फर्स्ट पार्ट के अंदर हमने डिस्कस की है। तो without any delay let's start our second part. ठीक है गाइस, सेकंड पार्ट में हम क्या देखते हैं, in 1968 more than 40 years after Carter's discovery, 1968 में जब कार्टर की जो डिस्कवरी थी उसे 40 साल से अधिक हो गए थे, एन एनाटॉमी प्रोफेसर, एक एनाटॉमी प्रोफेसर जो कि शरीर विज्ञान को अच्छे से जानते हैं, एक्सरेड the mummy, उन्होंने एक्सरे निकाला। एक्सरे हम सभी जानते हैं क्या होता है, उस मम्मी का, and revealed a startling fact, और चौंका देने वाला एक तथ्य हमारे सामने रखा। बिनेथ the resin, यानी कि रेसिन वही है जो उसके ऊपर पूरा का पूरा जो चिकना पदार्थ जो लगा हुआ था वो रेसिन कहलाता है। उसके नीचे that cakes his chest, जो कि उसके चेस्ट पर रखा हुआ था, his breast bone यानी कि उसकी छाती में जो हड्डियां होती हैं, ठीक है, एंड फ्रंट रिब्स, और आगे की जो रिब्स होती हैं, पसलियां जो होती हैं, आर मिसिंग, वो गायब थी। यानी कि उसकी चेस्ट के नीचे अगर हम देखें तो चेस्ट में जो बोन्स होती हैं वो गायब थी और साथ में आगे की रिब्स जो होती हैं वो भी गायब थी। ये पता लगाया गया, एक एक्सरे से इस चीज़ की जानकारी मिली। Today diagnostic imaging can be done with computed tomography. आज के समय में जो डायग्नोस है, यानी कि जो भी किसी भी रोग का पता लगाने का काम है, वो बहुत आसानी से किया जा सकता है। उसे इमेज करके डायग्नोस्टिक इमेजिंग जो है वो बहुत आसानी से की जा सकती है। कंप्यूटेड यानी कंप्यूटर की मदद से जो टोमोग्राफी की जाती है, जैसे कि एक्सरे हो गया या अल्ट्रासाउंड हो गया, जिससे मानव के शरीर के भीतर के अंगों का चित्र लेने का काम किया जाता है, फोटो खींचने का काम किया जाता है, और सिटी या सिटी स्कैन के द्वारा, by which hundreds of X-rays in cross section, जिसमें सैकड़ों की तादाद में एक्सरे बनाए गए। क्रॉस सेक्शन का मतलब क्या है? दाएं से बाएं, ऊपर से नीचे, हर दिशा में, यानी कि एक हाथ है ना, तो हर एक डायमेंशन में देख लीजिए, इधर से इधर तक हर एक पोजीशन पे इसका अगर एक्सरे निकाला जाएगा तो एग्जैक्ट आपको स्ट्रक्चर पता पड़ेगा कि आपका बोन का स्ट्रक्चर कैसा है। क्रॉस सेक्शन में आर पुट टुगेदर, उन्हें साथ में रखा गया, लाइक स्लाइस ऑफ ब्रेड, जैसे कि ब्रेड की छोटी-छोटी स्लाइस होती हैं, to create a three dimensional virtual body, जिससे त्रिआयामी एक वर्चुअल यानी कि काल्पनिक शरीर का निर्माण किया जा सके। वास्तविक शरीर तो बना नहीं सकते, लेकिन जब किसी बॉडी का आप पूरा एक्सरे लेते हैं इस तरीके से कि पूरा 360 डिग्री में कैसा दिख रहा है, तो उससे आप एक इमेज बना पाते हैं कि भाई इसका शरीर का ये जो अंग है वो इस तरीके का होगा। तो ये चीज़ यहाँ पर देखने को मिलती है वर्चुअल बॉडी के अंदर। नेक्स्ट हम यहाँ देखते हैं what more one, uh, would a CT scan reveal, और इससे ज़्यादा क्या चीज़ एक सिटी स्कैन रिवील कर सकती है of Tut than the X-ray, यानी कि सिटी स्कैन जो है एक्सरे से ज़्यादा और क्या ही चीज़ अपने को रिवील करके दिखाएगा। And could it answer two of the biggest question, क्या सिटी स्कैन या एक्सरे जो हम कर रहे हैं इससे हमें दो सबसे महत्वपूर्ण सवालों का जवाब मिल सकता है। स्टिल लिंगरिंग अबाउट हिम, जो कि अभी भी उसके बारे में भटक रहे हैं या अभी भी उसके बारे में खड़े हैं, लिंगरिंग मतलब हमारे दिमाग में घूम रहे हैं। हाउ डिड ही डाई, सबसे पहला क्वेश्चन, उसकी मृत्यु कैसे हुई। And how old was he at the time of his death, और एग्जैक्टली जब उसकी मृत्यु हुई तब वह कितने वर्ष का था, कितने साल का था, उसकी आयु क्या थी। ये दो सवाल जो है सबसे महत्वपूर्ण बनते हैं। King Tut's demise was a big event, King Tut का जो डिमाइज है, उसकी जो मृत्यु है, ये एक बड़ी घटना थी, इवन बाय रॉयल स्टैंडर्ड्स। अगर हम राजशाही अगर स्टैंडर्ड्स पे भी देखें, राजा महाराजाओं की भी बात करें, तो उस स्तर पे भी जितने राजाओं की डेथ हुई उसमें से किंग टट की जो डेथ होना है वो एक बहुत ही महत्वपूर्ण घटना इतिहास की मानी जाती है। He was the last of his family's line, क्योंकि वह अपने राजवंश की जो परंपरा थी, राजवंश की जो, अ, श्रृंखला थी, उसका सबसे अंतिम सदस्य था। And his funeral was the death rattle of dynasty, और उसका फ्यूनरल यानी अंतिम संस्कार जो था, उसे कब्र में दफनाना जो था, वॉज द डेथ रेटल, वो एक मृत्यु की पंक्ति थी ऑफ द डायनेस्टी, उस राजवंश की, यानी कि वहां पर जाकर के जो पंक्ति थी राजवंश की मृत्यु होने की, वो समाप्त हो गई थी। But the particulars of his passing away, लेकिन अगर निश्चित रूप से अगर कुछ बिंदु हैं उसके गुजर जाने के बारे में, उसकी मृत्यु के बारे में, एंड इट्स आफ्टरमैथ, और उसकी मृत्यु के बाद की जो घटनाएं हैं, आर अनक्लियर, वो बहुत ही अस्पष्ट हैं, क्योंकि उसकी मृत्यु का टाइम पता चले, उसकी उम्र पता चले, उसकी मृत्यु का कारण पता चले, तो हम उसके बाद की जो घटनाएं हैं इतिहास की उसे उससे लिंक तो करेंगे। एक राजा की अगर मृत्यु हुई है, दूसरा व्यक्ति राजा बनाए, तो किस परिस्थितियों में उसकी मृत्यु हुई है, तभी तो वो प्रॉपरली लिंक होगी हिस्ट्री। तो इसीलिए कह रहे हैं कि उसके आगे की चीजें भी उस वजह से अनक्लियर हो जाती हैं। एमेनोटेप जो है, एमेनोटेप थ्री जो है, जो कि टट के फादर थे या ग्रैंडफादर थे, वॉज अ पावरफुल फेरो, वो एक बहुत ही शक्तिशाली राजा थे, who ruled for almost four decades, जिन्होंने लगभग चार डेकेड यानी कि चालीस वर्ष तक राज किया था। At the height of the eighteenth dynasty's golden age, जिन्होंने जो अठारहवीं डायनेस्टी थी, अठारहवां राजवंश था, उसके स्वर्णिम समय तक राज करने वाले कौन थे? तो इसके पिता या दादा जिनका नाम एमेनोटेप था। His son Amenhotep four succeeded him, और फिर उनका बेटा जो था एमेनोटेप फोर, थ्री के बाद में फोर आ गया, वो उनका सक्सेसर बना, यानी कि वो उनके राजवंश को आगे बनाने वाला, उन, चलाने वाला, उनका उत्तराधिकारी बना। And initiate one of the strangest period, और उसने शुरुआत की दुनिया में जो इतिहास है उस इतिहास में एशियंट, एशियंट इजिप्ट के इतिहास की अगर आप बात करोगे तो उसमें सबसे अजीब जो समय आया, सबसे विचित्र जो समय आया, उस विचित्र समय की शुरुआत करने वाला कौन था? एमेनोटेप फोर था। और ये कौन था? ये एमेनोटेप थ्री का सक्सेसर था, उनका उत्तराधिकारी था। तो इसने आकर के क्या किया कि एक बहुत ही अजीब से दौर को ये लेकर के आया, जो कि इतना अजीब था एशियंट इजिप्ट की हिस्ट्री में कि इसे अलग से ही मार्क किया जाता है। ठीक है, इंट्रोडक्शन में आपको पता होगा इसने मूर्तियां वूर्तियां तोड़ने का मैंने बताया था फर्स्ट लेक्चर के अंदर। The new pharaoh promoted the worship of Aten. नया जो राजा था उसने प्रमोट किया, उसने बढ़ चढ़ करके उसे बढ़ाने का प्रयास किया कि अब जो है वो पूजा किसकी की जाएगी? द एथन की। और एथन कौन है? The sun disc. Sun disc मतलब सूरज जो है गोल, उसकी पूजा की जानी चाहिए। Changed his name to Akhenaten, और उन्होंने अपना नाम भी बदल लिया, और नाम बदल के क्या रखा उसने? अपना नाम एखेनाटेन रखा, जिसका मतलब होता है सर्वेंट ऑफ द एथन, कि मैं कौन हूं? तो मैं सर्वेंट हूं एथन का, यानी कि जो एथन देवता है जिनकी मैं पूजा करता हूं, जिन्हें मैं प्रमोट करता हूं, जिन्हें मैं वर्शिप करता हूं, मैं उन्हीं का नौकर हूं। And move the religious capital, और धार्मिक राजधानी जो थी वो पहले कौन सी थी? From the old city of Thebes, Thebes की जो ओल्ड सिटी थी वो पहले थी, उसे हटा करके to the new city of Akhetaten, और उसने एखेटेटन जो है वो नई सिटी बनाई, जो उसने अपना खुद का नाम भी रख लिया था, नोन एज अमरना। और उस जगह को किस नाम से जाना गया? अमरना के नाम से बाद में जाना गया। He further shocked the country, उसने पूरे के पूरे देश को चौंका दिया बाय अटैकिंग अमन।
अमन जो है वो भी एक देवता है, जो एक मुख्य देवता है, अ मेजर गॉड। उन पर अटैक करना उसने शुरू कर दिया, स्मैशिंग हिज इमेजेस, उनकी जितनी भी मूर्तियां थी, प्रतिमाएं थी या जहां भी उनके चित्र बने हुए थे उन्हें तोड़ना शुरू कर दिया, एंड क्लोजिंग हिज टेम्पल्स, और उनके मंदिरों को भी बंद करना उसने प्रारंभ कर दिया। It must have been a horrific time, ये एक बहुत ही भयानक समय रहा होगा। सेड रे जेसन, रे जेसन जो है उन्होंने ऐसा कहा है, जो कि director of the University of Chicago's research centre, यानी कि डायरेक्टर हैं यूनिवर्सिटी ऑफ शिकागो का जो रिसर्च सेंटर है वहां पे लक्सर के अंदर। The site of ancient Thebes, जो साइट है, जो स्थान है एंशिएंट थीब्स का, जो पहले धार्मिक राजधानी हुआ करती थी। The family that had ruled for centuries, वह परिवार जिसने कई शताब्दियों तक राज किया है, was coming to an end, वो अब समाप्ति तक आ पहुंचा था। And then Akhenaten went a little wacky, और उसी के बाद में एखेनेटेन जो है वो थोड़ा सा सनकी, थोड़ा सा पागल हो गया था। पुराने जो देवता थे, सम्मानित जो गॉड्स थे, उनका अपमान करना शुरू कर दिया, मूर्तियों को तोड़ना शुरू कर दिया, उनके मंदिरों को बंद कर दिया, नए देवता की पूजा को प्रमोट किया, यहां तक कि देश की, पुराने इजिप्ट की जो धार्मिक राजधानी थी उसे भी उसने बदल दिया। ठीक है गाइस, तो ये थोड़ा बढ़िया सा ही कैरेक्टर है कोई, है ना, ये थोड़ा सा कहते हैं ना, ये थोड़ा उन्नीस आदमी है, इससे थोड़ा बच के रहना चाहिए, तो ये थोड़ा सा उस तरह का कैरेक्टर हमने देखा। आफ्टर एखेनेटेन्स डेथ, एखेनेटेन की जब मृत्यु हो गई उसके बाद, उसके पश्चात अ मिस्टीरियस रूलर, एक बहुत ही विचित्र सा, अजीब सा, रहस्यमयी तरीके का एक राजा आया, नेम सेमेन खकरे। खकरे जो है अपीयर्ड ब्रीफली, वो कुछ समय के लिए वहां पर दिखाई दिया, यानी कि बहुत कम समय के लिए उसने राज किया, एंड एग्जिस्टेड, और वो वहां से चला गया विथ हार्डली अ ट्रेस, बिना कोई सबूत छोड़े, यानी कि बहुत कम समय के लिए एक राजा आया जिसने बहुत नाप के बराबर समय के लिए राज किया और चला गया, और उसके बारे में ज्यादा जानकारी प्राप्त नहीं होती। Then a very young Tutankhaten, उसके बाद एक बहुत ही जवान जिसका नाम था टूटान खटेन, टुक द थ्रोन, वह सिंहासन पर बैठा किंग टट, जिसे हम किंग टट के नाम से जानते हैं। As he is widely known today, जैसा कि आज उसे बहुत ही विशाल तौर पर या बहुत ही प्रसिद्धि के साथ उसे जाना जाता है पूरी दुनिया में। The boy king soon changed his name Tutankhamun, उसका पहला नाम क्या था? टूटान खटेन था, लेकिन उस बच्चे ने जल्द ही अपना नाम बदल के टूटान खमुन रख लिया, यानी कि वापस जो अमन देवता है उनका वापस वह पूजन करने लगा। तो जो अतेन देवता का नाम उसने अपने पीछे जोड़ रखा था, किसकी वजह से? पहले वाले राजा की वजह से, उसने फिर से उस एटन को हटा दिया, एटन को हटा करके अमन जो है वापस अपने नाम के साथ जोड़ लिया। लिविंग इमेज ऑफ एमन, ऐसा लगता था कि अमन देवता जो है उनका जीता जागता स्वरूप वो हो, ठीक है, इसका मतलब ये है। And oversaw the restoration of the old ways, और उसने नजरअंदाज किया पुनर्स्थापना करने की जो पुराने तरीके थे कि अब मैं राजा बना हूं तो मैं क्या करूंगा, एटेन जो है उनके सारे मंदिर तोड़ दूंगा, उनकी सारी तस्वीरें मूर्तियां तोड़ दूंगा और वापस सब जगह अमन लगा दूंगा। ऐसा वो नहीं सोचते थे। मतलब उन्होंने पुराना तरीका जो पुराने राजा ने आजमाया था कि जिस देवता का वो पूजन करने लगा उस देवता के मंदिर बनवाए, जिसका पूजन नहीं करता उसका मंदिर तोड़ दिया, ऐसा कुछ भी टट ने, किंग टट ने ऐसा कुछ भी नहीं किया। He reigned for about nine years, उसने राज किया लगभग नौ सालों तक, एंड then died unexpectedly, और फिर एक अनअनुमानित तरीके से, किसी ने अनुमान भी नहीं लगाया, सोचा भी नहीं, उसकी मृत्यु हो गई। रिगार्डलेस ऑफ his fame, उसके फेम के, उसकी प्रसिद्धि के बावजूद भी, and the speculations about his faith, और जो भी स्पेकुलेशंस यानी कि अंदाजा लगाया जा रहा है उसके भाग्य के बारे में, Tut is one mummy among many in Egypt. Tut जो है वो केवल एक ही ममी है, एक ही शव है बहुत सारे शवों के बीच में इजिप्ट के अंदर। How many, किसी ने पूछा कि भाई कितने हैं ममीज वहां पे, कितने हैं? नो वन नोज, कोई नहीं जानता। The Egyptian mummy project, Egyptian mummy project जिसमें इजिप्ट में कितने ममीज हैं उनके ऊपर पूरी रिसर्च की जा रही है, which begin and inventory in late 2003, जिसके अंदर एक इन्वेंट्री यानी कि एक सूची मिली, एक पूरी लिस्ट मिली जो कि लेट 2003 यानी 2003 जब समाप्त होने वाला था उस समय में जारी की गई थी। हैज रिकॉर्डेड ऑलमोस्ट 600, उसमें रिकॉर्ड किया गया था, उस सूची में बताया गया था कि लगभग 600 ममीज जो हैं सो फार अभी तक मिली है, इज स्टिल काउंटिंग, और अभी भी उनकी गणना आगे जारी है। यानी कि 2003 में जो सूची आई थी उसके अनुसार एशियंट इजिप्ट के अंदर 600 ममीज जो हैं वो तो पाई गई हैं, अभी तक मिल गई है 600, लेकिन अभी भी खोज जारी है कि आगे और कितनी ममीज मिलती हैं। The next phase scanning the mummies, अगला जो चरण इसमें आता है ममीज के मिलने के बाद, स्कैनिंग द ममीज, के ममीज जो है उनको स्कैन किया जाना कि उनके अंदर कैसा क्या है क्या नहीं है, हड्डियां वगैरह है नहीं है, या किस तरह से इसकी मृत्यु हुई थी। अगर किसी को चाकू मार के मृत्यु हुई है तो उसके चाकू का निशान तो होगा, अंदर जो मांस होगा उस पर कट लगा हुआ होगा, तो ये सारी चीज़ें पता लगाने के लिए उन्हें स्कैन किया जाने लगा। एक पोर्टेबल सिटी मशीन के द्वारा एक स्थान से दूसरे स्थान पर जिसे ले जाना आसान हो, ऐसी मशीन को पोर्टेबल कहा जाता है और सिटी स्कैन की मशीन थी। Donated by the National Geographical Society and Siemens, जो कि डोनेट की गई थी नेशनल ज्योग्राफिक सोसाइटी के द्वारा और साथ ही साथ सीमेंस। सीमेंस कौन है? इट्स मैन्युफैक्चरर, जिसने ये पोर्टेबल सिटी मशीन बनाई है। King Tut is one of the first mummies to be scanned, और किंग टट का जो शव था वह पहला था सभी शवों में जिसे स्कैन किया गया था। In death as in life, मृत्यु के बाद जैसे कि वो जीवित हो। मूविंग रिगेली, उसे एक जगह से दूसरी जगह पर जब ले जाया जा रहा था, रिगेली का मतलब होता है बहुत ही शानो शौकत वाले तरीके से, बहुत ही शाही अंदाज से, अहेड ऑफ हिज कंट्रीमैन, उसके कंट्रीमैन यानी कि उसके लोगों के सामने। तो कैसे लेके जाते हैं मम्मी को, कंधा देते हैं ना, तो चार छह जने बहुत तरीके से उसे उठाकर ले जा रहे थे। A CT machine scanned the mummy head to toe, एक सिटी, अ, मशीन जो है वो स्कैन करती है सही तरीके से, सभी भागों को देखती है, किसी भी मम्मी के, किसी भी शव के सर से लेकर पैर के अंगूठे तक, क्रिएटिंग 1700 डिजिटल एक्सरे इमेजेस, और इससे 1700 डिजिटल एक्सरे इमेजेस, एक्सरे चित्र बनाती है in cross section. Cross section बताया था अभी थोड़ी देर पहले कि अगर मेरे हाथ का आपको लेना है सिटी स्कैन तो पूरा 360 डिग्री के एंगल में लेना होगा, तभी आपको एग्जैक्ट पता चलेगा कि इंच बाय इंच मेरा हाथ अंदर से कैसा है। ठीक है, क्रॉस सेक्शन में टट्स हेड, टट का हेड जो है scanned in 0.62 millimetre slice to register its intricate structure, यानी कि टट का जो सर है उसे स्कैन किया गया था 0.62 मिलीमीटर स्लाइस के अंदर ताकि रजिस्टर किया जा सके इसके जटिल स्ट्रक्चर को, यानी कि बहुत ही जटिल होता है सर के अंदर का जो बनावट होती है वो, उसे सही तरीके से देखा जा सके। Takes on eerie detail in the resulting image, और जब उसके जो रिजल्टिंग इमेज आई यानी कि जो परिणाम स्वरूप जो चित्र निकल के सामने आए उसमें बहुत ही अजीब सी या डरावनी सी डिटेल्स थी, यानी उसमें कुछ ऐसी चीजें निकल करके सामने आई उसके सर के बारे में जो बड़ी विचित्र थी। With Tut's entire body similarly recorded a team of specialists in radiology. Tut का जो पूरा का पूरा शरीर था उसे भी बिल्कुल समान रूप से रिकॉर्ड किया गया था, वैसे ही 1700 और उस तरह की इमेजेस लेकर के बहुत क्लियरली उसे देखा गया था। एक टीम जो है पूरी की पूरी जो कि रेडियोलॉजी में, रेडियोलॉजी का मतलब होता है जो एक्सरे वगैरह करने में, सिटी स्कैन करने में स्पेशलिस्ट होते हैं, उनकी टीम थी। फॉरेंसिक्स जो जांच पड़ताल करने वाले लोग होते हैं उनकी टीम थी। एंड एनाटॉमी और anatomy began to probe the secrets that the winged goddess of gilded burial shrine protected for so long. और एनाटॉमी जो है उन्होंने शुरू किया प्रोब करना, ये बताना कि सीक्रेट जो है कि विगिड गॉडेसेस जो हैं, यानी कि जो वहाँ पर रहने वाली परियाँ हैं गिल्डेड बरियल श्राइन के अंदर, जहाँ पर उसे दफनाया गया था चमकदार श्राइन के अंदर, उस मंदिर के अंदर जिसे हम कब्र कह रहे थे अब तक, प्रोटेक्टेड फॉर सो लॉन्ग, उसी परियों ने, उन्हीं सब परियों ने इस शव की इतने सालों तक रक्षा की। कुल मिलाकर के तो ठीक है, बड़ा चढ़ा करके बता रखा है कि रेडियोलॉजी वालों की और फॉरेंसिक्स की और एनाटॉमी वालों की सबकी टीम थी। उन्होंने देखा जब उसका स्कैन हुआ, उसका शरीर अंदर तक अभी भी बहुत ज़्यादा सुरक्षित था, बहुत अच्छी तरह से संरक्षित था, जैसे कि उसकी कब्र में कोई परियाँ हो जिन्होंने उसका अब तक अच्छे से ध्यान रखा है, उसके शरीर को बचाए रखा है। The night of the scan, और जब रात हुई उस स्कैन के, स्कैन वाले दिन, workman carried Tut from the tomb in his box, तो वर्कमैन जो है वो उठाकर ला रहे थे टट को उसके कब्र से एक बॉक्स के अंदर, लाइक पॉल बियरर, जैसा कि ताबूत उठाने वाले होते हैं। दे क्लाइम्ड अ रैंप, और वो एक रैंप के ऊपर चढ़ रहे थे जो ऊंचाई की ओर था, and a flight of stair, और जैसे ही सीढ़ियों पर उन्होंने चढ़ना शुरू किया, इनटू द स्विर्लिंग, तो चक्कर खाती हुई यानी गोल गोल घूमती हुई, जैसे ही उन्होंने पैर रखा गोल गोल घूमती हुई, सैंड आउटसाइड, उन्हें बाहर चक्रवात जैसी जो हवा है जिसमें पूरी धूल मिट्टी भरी हुई थी वो बाहर दिखाई दी। Then rose a hydraulic lift into the trailer, उसके बाद में हाइड्रोलिक लिफ्ट जो होती है, आपने देखा होगा कि कभी जब गाड़ी वगैरह पंचर हो जाती है ना, तो उसके अंदर नीचे जैक लगा करके उसको ऐसे ऊपर नीचे किया जाता है, तो उससे वो गाड़ी ऊपर उठ जाती है। तो उस तरह की जो लिफ्ट होती है उन्हें हाइड्रोलिक लिफ्ट कहा जाता है। तो ऐसी चीज़ जो किसी को ऊपर उठाने का काम करे, वो भी वायु दाब से या द्रव्य पदार्थ के दाब से, उसे हाइड्रोलिक लिफ्ट कहा जाता है। इनटू द ट्रेलर, उस गाड़ी के अंदर, दैट हेल्ड द स्कैनर, जिसके अंदर वो स्कैनर रखा हुआ था, यानी कि हाइड्रोलिक जो गाड़ी, हाइड्रोलिक लिफ्ट जो है उससे उस गाड़ी को उठाया गया जिसके अंदर वो सिटी स्कैनर रखा हुआ था। यानी कि वहाँ पर कुछ वापस वही अंधविश्वास वाले टाइप में आप कह सकते हो कि प्राकृतिक आपदाएँ शुरू होने लगी। ट्वेंटी मिनट लेटर, बीस मिनट के बाद, two man emerged sprinted for an office nearby. बीस मिनट के लगभग बाद जब उसे वहाँ पर ले जाया गया टॉम से उस मशीन के पास निकले और तेजी से दौड़ते हुए बाहर निकले और अपने नजदीक के पास के एक ऑफिस में भाग के गए। And return with a pair of white plastic fans, और वापस लौटे, एक जोड़ा उनके पास क्या था, प्लास्टिक के फैन, जैसे ये पड़ा है ना, ये प्लास्टिक वाले फैंस है, इस तरह का फैन का एक जोड़ा था। The million dollar scanner had quit, million dollar खर्च करके जो स्कैनर बना, बनाया गया था सिटी स्कैनर, वो बंद हो गया था because of sand in the cooler fan, क्योंकि उसके कूलर फैन में जा करके बहुत ज्यादा रेत जमा हो गई थी। Curse of the फेरो, ये तो राजा का श्राप है। जोक्ड अ गार्ड नर्वसली, परेशान होते हुए, या उसने मजाकिया वे में कहा तो सही, लेकिन वो खुद इस चीज़ से डरा हुआ था कि लगता है कि राजा का श्राप हमें लग गया है, इस वजह से सिटी स्कैन काम नहीं कर रहा है। Even actually the substitute fan worked, फिर भी परिणाम स्वरूप जो है जो सब्सटीट्यूट फैन थे वो काम करने लगे, well enough to finish the procedure, अच्छी तरीके से काम करने लगे ताकि उस पूरी प्रक्रिया को समाप्त किया जा सके। After checking that no data had been lost, और उसके बाद में चेक किया गया कि जो भी अभी घटनाक्रम हुआ उससे कोई डेटा का नुकसान नहीं हुआ है, जो भी सूचनाएं उन्होंने इकट्ठी की थी वो उनके पास अभी भी सुरक्षित थी। The technician turn Tut over to the workman, और टेक्नीशियन जो है टर्न टट, उसने घुमा करके वर्कमैन को उसे सौंप दिया टट को वापस। Who carried him back to his tomb, और टेक्नीशियन ने जो उसको जांच करनी थी करी, और उसके बाद में वापस जो ले, ला, लेके आए थे लोग उनको वापस बोल दिया, बोले भैया इसको वापस ले जाकर के अपने टॉम में, अपने कब्र में छोड़ाओ। Less than three hours after he was removed from his coffin, तीन घंटे से भी कम समय में जब उसे अपने कॉफिन से बाहर निकाला गया था, the pharaoh again rested in peace where the funerary priest had laid him so long ago. तो तीन घंटे के अंदर अंदर ही उसे लेके आए, उसके ऊपर सारी जांच पड़ताल की, तीन घंटे के अंदर अंदर ही उसे वापस ले जा करके वहीं पर रेस्ट इन पीस, यानी कि वहीं पर वापस सुला दिया जहां पर वो पहले रखा हुआ था, जहां उसकी फ्यूनरी प्रीस्ट जो हुई थी, यानी कि जो दाह संस्कार करने वाले या कब्र में लेटाने वाले जो प्रीस्ट होते हैं, जो पंडित होते हैं या वहाँ के जो भी पूजा करने वाले लोग कहलाते हैं, वो उन्होंने उसे वहाँ पर छोड़ दिया जहाँ पर पुराने लोगों ने उसे सुलाया था। यानी कुल मिला के इस सेंटेंस को एक सिंगल सेंटेंस में समझें तो जहाँ से उसे लेकर के आए थे वहाँ वापस पहुँचा दिया जहाँ उसके पूर्वजों ने उसे दफनाया था। तीन घंटे के लिए उसे बस लेकर के आए थे टेक्नीशियन द्वारा जांच पड़ताल करने के लिए। Back in the trailer a technician pulled up astonishing amazing images of Tut on a computer screen. वापस जब ट्रेलर में आके देखा तो एक टेक्नीशियन जो था उसने बहुत ही आश्चर्यचकित कर देने वाले जो चित्र हैं उन्हें ओपन किया, टट के जो चित्र थे कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर। A grey head took shape, और एक ग्रे कलर का सर जो है वो आकृति लेने लगा from a scattering of pixels. Scattering of pixels का मतलब होता है कि कंप्यूटर पर छोटे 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 दाने नुमा जो होते हैं ना उन्हें पिक्सल्स कहा जाता है। वो बनते गए बनते गए बनते गए और एक ग्रे कलर का सर का निर्माण होने लगा। वही थ्री डी टाइप की जो इमेज होती है वो। And the technician spun and tilted it in every direction, और टेक्नीशियन जो है उसे घुमाने लगा और हर दिशा से उसे देखने लगा। Neck vertebrae Appeared as clearly as in an anatomy class. और गर्दन की जो हड्डी है, गर्दन की ये वाली जो हड्डी होती है ना, मेन जो यहाँ पीछे की तरफ होती है रीढ़ की हड्डी के ऊपर, तो वो बहुत साफ तौर पर दिखने लगी जैसे कि एक एनाटॉमी की क्लास में दिखाई देती है। Other images revealed a hand, और दूसरी जो इमेजेस हैं उसमें हाथ दिखने लगा। Several view of the rib cage, और बहुत सारी जो इमेजेस हैं वो रिब केज यानी कि हमारे यहाँ पर जो, अ, अपने पसलियों का जो पिंजरा सा बना हुआ होता है वो दिखने लगा, रिब केज दिखने लगी। And a transection of the सल स्कल, और उसका जो स्कल है, उसका जो कपाल है, सर का जो ऊपर वाला हिस्सा है, उसका भी ट्रांसेक्शन होता हुआ, उसका भी निर्माण होते हुए वहाँ दिखाई दे रहा था। कुल मिलाकर के इस पूरे पैराग्राफ में ये बात कही गई है कि जब उन्होंने उसकी स्कैनिंग अच्छे से कर ली तो उसके बाद थ्री डी इमेज उन्होंने उनकी बनानी शुरू करी, जिसमें हाथ, गर्दन की हड्डी, पसलियाँ, सर, ये सारी की सारी चीज़ें, खास करके हड्डियाँ जो हैं वो सारी की सारी स्पष्ट रूप से थ्री डी में दिखने लगी, जैसे एक एनाटॉमी की क्लास में दिखाई देती है। ठीक है क्लास, ठीक है guys. But for now the pressure was off, लेकिन अब जो प्रेशर है, जो दबाव है, वो समाप्त हो चुका था। Sitting back in his chair, वापस अपने आराम से अपनी कुर्सी में बैठे हुए, ज़ही हवास स्माइल, और ज़ही हवास जो है वो मुस्कुराते हुए कहते हैं, visibly revealed that nothing had gone seriously wrong, और विजिबली देख करके उनको बहुत मन में शांति मिलती है, रिवील महसूस करते हैं कि कुछ भी सीरियसली गलत नहीं हुआ, यानी कि उसकी डेड बॉडी को लेके आए, स्कैन किया, वापस पहुंचा दिया, और जो हम चाहते थे कि हमें उसका पूरा प्रॉपर स्कैन मिल जाए वो भी मिल गया। लेकिन भगवान का शुक्र है कि कुछ ठीक है, थोड़ी देर मशीन ख़राब हो गई, आ, फैन में सैंड अटकने की वजह से, तो भी चल गया, लेकिन भगवान का लाख लाख शुक्र है कि सारी चीज़ें ठीक तरीके से हो गई। I didn't sleep last night, not for a second, मैं पिछली रात नहीं सोया एक सेकंड के लिए भी। He said, उसने कहा, I was so worried, मैं बहुत ही चिंतित था। But now I think I will go and sleep, लेकिन अब मुझे लगता है कि मैं जाऊंगा और अच्छे से सोऊंगा, क्योंकि जिस प्रोजेक्ट के लिए मैं यहाँ आया था बहुत इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट था। किंग टट की डेड बॉडी जो है वो जिस अवस्था में थी उस अवस्था में होते हुए उसकी इमेजिन, अ, इमेजेस को सही तरीके से बना करके और फिर उससे थ्री डी प्रिंट निकालना बहुत मुश्किल काम था। उसके लिए वो पूरी रात नहीं सोया। अब कहता है कि चलो अच्छे से पूरा काम हो गया, अब मैं जाके आराम से सोऊंगा। जैसा हम लोग सोचते हैं एक चैप्टर ठीक से रिकॉर्ड होने के बाद कि चलो भाई ये चैप्टर ठीक से रिकॉर्ड हो गया, अब मैं आराम से जाके सोऊंगा। तो प्रोजेक्ट्स होते हैं, जब तक आपके सपने बड़े होते हैं ना तो वो रात को सोने नहीं देते। ठीक है, तो आप भी अगर कभी आपको ऐसा लगे ना कि रात को नींद नहीं आ रही है तो ऐसा मत सोचना कि आपके सपने बड़े हैं, इसका मतलब ये है आप दिन में दबा के सो लियो। <laughs> चलिए जोक्स अपार्ट, मजाक की बात है, लेकिन आगे बढ़ते हैं हमारे चैप्टर में। By the time we left the trailer, जिस समय हम ट्रेलर से निकले, डिसेंडिंग मेटल स्टेयर्स, और हम जो लोहे की या मेटल की बनी हुई जो सीढ़ियाँ उससे नीचे उतर रहे थे, टू द सैंडी ग्राउंड, उस मिट्टी से भरे हुए ग्राउंड में, द विंड हैड स्टॉप, हवा चलना बंद हो गई थी। The winter air lay cold, और सर्दी की जो हवा थी वो ठंडी हो रही थी, एंड स्टिल बहुत शांत थी, लाइक डेथ इटसेल्फ। और वहाँ इतना सन्नाटा और इतनी शांति थी, हवा चलने की या कोई भी आवाज़ नहीं आ रही थी, जैसे कि मृत्यु स्वयं हो। In this valley of the departed, ये जो वैली है, ये जो घाटी है जहाँ पर सभी लोगों को विदाई दी जाती है, तो जहाँ पर सभी लोगों को विदाई दी जाती है, कुल मिला के एक सिंगल वर्ड में कहूँ तो शमशान मान लो या कब्रिस्तान मान लो, ठीक है। तो ये जो वैली है डिपार्टेड की, जिन्हें विदा किया जाता है, उनकी जो घाटी है, just above the entrance of Tut's tomb, जो कि बिल्कुल ऊपर है, टट का जो टॉम है, मकबरा है, उसके एंट्रेंस के ऊपर है, स्टूड ओरियन, वह एक नक्षत्र की तरह, यानी कि उसके जस्ट ऊपर ओरियन नाम का एक नक्षत्र जो है वो दिखाई दे रहा है, एक तारा जो है वो दिखाई दे रहा है। The constellation और that the ancient Egyptian knew as the soul of the Osiris, जो कि एक प्रतीक माना जाता है प्राचीन इजिप्ट वासियों के द्वारा कि ये जो है, ये जो चमकता हुआ तारा है ना, ओरियन जिसे हम कह रहे हैं, ये वास्तविकता में ओरिसिस देवता जो है उनकी आत्मा है। और ओरिसिस देवता कौन है, हमारी लैंग्वेज में कहो तो धर्मराज कह लो या यमराज कह लो। तो जो मृत्यु के बाद आपकी रक्षा करने वाले या आपका निर्णय करने वाले देवता होते हैं, तो, अ, एशियंट इजिप्ट के अंदर उस देवता का नाम क्या है, उस देवता का नाम है Osiris. The god of the after life, वे भगवान या वे देवता जो जीवन के बाद आपको देखते हैं, watching over the boy king, और वे वहां से जैसे कि उस राजा किंग टट को देख रहे हों। अब देखो यहाँ पे क्या है कि इतना सा बताया गया है कि जैसे ही हम नीचे उतरे सीढ़ियों से तो हमने देखा कि जस्ट सामने किंग टट जो है उसके मकबरे का गेट है, और उस गेट के जस्ट ऊपर जो है वो वहां पर एक तारा चमक रहा है जिसका नाम है ओरियन। अब जो प्राचीन इजिप्ट के लोग हैं वो क्या मानते हैं कि ये जो तारा है जो यहाँ सामने दिखाई दे रहा है जिसे ओरियन के नाम से कहा जाता है, ये वास्तविकता में एक तारा नहीं है बल्कि ओरिसिस जो है उनकी सोल है, उनकी आत्मा है। अब ओरिसिस कौन है, तो आफ्टर लाइफ के जो देवता हैं, जीवन के बाद जब मृत्यु हो जाती है तो उस समय जो आपका ध्यान रखने वाले, आपका पाप पुण्य का लेखा जोखा करने वाले जो देवता हैं उन्हें माना जाता है। और ऐसा लग रहा है कि वो ऊपर से जस्ट किंग टट जो है एक जवान सा जो राजा है जिसकी मृत्यु हो चुकी है और जो अब उन्हीं के पास है, क्योंकि इसकी तो डेथ हो चुकी है तो अब वो ओरियन के पास ही होगा। तो वहां पर वो देखते हैं कि उनकी ओर ये देख रहा है, watching over the boy king, जैसे वो वॉचिंग ओवर कर रहे हैं, ध्यान रख रहे हैं उस किंग का। ठीक है गाइस, तो ये हमारा चैप्टर था। और लास्ट की जो लाइंस है, इजिप्टियन हिस्ट्री जो है वो बहुत ही मिस्टीरियस है।
है ना। इजिप्ट की जो हिस्ट्री है अगर आप देखेंगे तो बहुत सारी मूवीज़ भी बनी है इसके ऊपर, इजिप्ट के ऊपर। पिरामिड्स के बारे में काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो बहुत ही रहस्यमयी लगती हैं। बहुत सारे लोगों का तो ये भी मानना है कि जो पिरामिड्स हैं वो एलियंस ने बनाए हैं। <laughs> कई सारे जो लोग हैं वो ऐसे साक्ष्य इकट्ठा करने की कोशिश भी करते रहते हैं। मैं कई बार डिस्कवरी वगैरह देखता हूँ तो उस पर आता है कि इतने बड़े चट्टान और बिना किसी स्ट्रक्चर के और अंदर जा कर के देखोगे तो एक महल नुमा स्ट्रक्चर आपको दिखाई देगा। तो ये इंसानों के लिए पॉसिबल नहीं था, तो शायद एलियंस जो हैं उन्होंने इसका निर्माण किया है। मैं किसी भी चीज़ से ना अग्री करता हूँ ना डिसअग्री करता हूँ, क्योंकि ठीक है जिसको जो कहना है कहो, इससे एटलीस्ट हमें कुछ ना कुछ नया सीखने को ही मिल रहा है। ठीक है गाइस, तो ये हमारा चैप्टर था। आई होप आप सभी लोगों ने अच्छे से एंजॉय किया होगा इस चैप्टर को। डेटा बहुत ज़्यादा है याद करने के लिए, प्रॉपर स्टोरी नहीं है यहाँ पे, तो हमें इसे पार्ट्स में देखना होगा। तो कैरेक्टर्स जो हैं, किस कैरेक्टर ने कहाँ क्या भूमिका निभाई है, उसको अगर आप अच्छे से देखेंगे तो आप इस चैप्टर को ज़्यादा बेहतर तरीके से लर्न कर पाएंगे। इसे लर्न करने का एक ही तरीका है, शॉर्ट की नोट्स बनाइए हर एक कैरेक्टर के बारे में, तो आसानी से आप इस चैप्टर को ओवरकम कर पाएंगे। आपकी बहुत अच्छी कमांड हो जाएगी इस चैप्टर पे। ठीक है गाइज, तो आज के लिए इतना ही। आई होप आप लोगों को अच्छा लगा होगा चैप्टर, तो आ, हमें देखते रहिए। Kindly keep supporting us. Thank you very much. I'll see you soon in the next chapter. Thank you. Bye bye.